हे गाइस गुड मॉर्निंग आज है थर्टियथ ऑफ जुलाई 2024 चार बजे के आसपास अलार्म की रिंगटोन के साथ हुई थी मेरी सुबह। उसके बाद भगवान जी का नाम लेके मैंने की थी पढ़ाई। अभी सबसे ऊपर वाली प्रायोरिटी में है मेरे लिए हेल्थ। हेल्थ के बाद है अपनी फैमिली और स्टडी साथ साथ। किसी ने क्या खूब कहा है ना कि अगर आप उड़ नहीं सकते हैं तो दौड़ें, दौड़ भी नहीं सकते हैं तो चलें, और चल भी नहीं सकते हैं तो कम से कम रेंगते हुए ही चलें, लेकिन हमेशा आगे बढ़ते रहें।
आप सबकी पहली समस्या और सबसे बड़ी समस्या है कि पढ़ने का मन नहीं करता। कोई बात नहीं, जब भी पढ़ाई करने का मन ना करे, हेल्थ साथ ना दे, मेंटल जो प्रेशर है माइंड में जो रहता है वो आप पे हावी हो जाए और आप ना पढ़ पाएँ, तो अपने दिमाग को रिलैक्स करके सिर्फ एक ही बात बोलनी है कि मुझे पूरा दिन में किसी भी बुक का, जो भी मेरी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम से रिलेटेड है, मेरे पेपर से रिलेटेड है, उसका एक पेज पढ़ाई करनी है। अगर आपका वो भी पढ़ने का मन नहीं है तो कोई आपके पास नॉवल है, कोई न्यूज़पेपर है या कोई वेबसाइट है जिसका आप यूज़ कर सकते हैं कि मुझे सिर्फ एक पेज पढ़ना है पूरे दिन में, इसके अलावा कुछ भी नहीं पढ़ना। आप ये पाएंगे कि वो दिन जब आप एक पेज पढ़ लेंगे, जो जब लो डेज़ आते हैं ना, और उसमें भी आप कंसिस्टेंसी बरकरार रखते हैं, इससे बड़ा कुछ भी नहीं है। आप ये सोचते होंगे कि कंसिस्टेंसी मेंटेन करना बहुत मुश्किल है, क्योंकि आपने मुश्किल बना दिया है। आप ये सोचते हैं कि कंसिस्टेंसी का मतलब होता है कि आज आठ घंटे पढ़ाई हुई है तो लगातार बारह महीने आठ घंटे पढ़ाई होगी तो ही कंसिस्टेंसी है। नहीं, कोई भी आपके दिन एक जैसे नहीं रहेंगे। जैसा आज है कल वैसा नहीं रहने वाला। ना बीता हुआ कल सेम था, ना आने वाला कल सेम होगा, और ना ही आज जिस वर्तमान में आप जी रहे हैं वो सेम होगा। किसी दिन बहुत अच्छा आपकी लाइफ रहेगी, किसी दिन बहुत लो फेज़ रहेगा। जब भी लो फेज़ रहे अपनी लाइफ में तो आपको उस दिन अपने माइंड को रिलैक्स करके इस तरीके से ट्रेन करना है कि पूरा दिन नहीं पढ़ना, मन नहीं कर रहा, कोई भी लो फेज़ है लाइफ में, कोई भी कंडीशन हो सकती है, तो आपको सोचना है कि एक पेज पढ़ना है पूरे दिन में जब भी टाइम मिलेगा, तो वो एक पेज आप पढ़ लीजिए। अगर आप किसी एग्ज़ाम की तैयारी नहीं कर रहे हो तो भी मैं बोलूँगी कि रीडिंग हैबिट सच में एक ऐसी चीज़ है जो आपको नॉलेज के साथ-साथ आपका जो माइंड है उसको भी बहुत रिलैक्स करता है। आपको लगता होगा कि यार हमें ना फ़ोन में शॉर्ट्स देख के खुशी मिलती है, नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर आपको फ़ोन में शॉर्ट्स देख के खुशी मिलती तो आप बाद में रिग्रेट नहीं कर रहे होते। जो आप डेली रिग्रेट करते हो, रात को सोने से पहले ये सोचते हो कि कल से तो फ़ोन ना के बराबर देखना है, फालतू में फ़ोन देखना ही नहीं, और फिर मन में आ जाता है यार पाँच मिनट शॉर्ट्स देख लेते हैं। वो पाँच मिनट कब एक दो घंटे में बदल जाती हैं पता ही नहीं लगता आपको।
लेकिन आपको ये चीज़ समझ में नहीं आ रही कि बस आपकी वो हैबिट बन चुकी है, आपको उसमें खुशी नहीं मिल रही। जब आप कोई भी नॉवल पढ़ेंगे, कोई बुक पढ़ेंगे, आपको सही में खुशी मिलेगी, आपको रिग्रेट नहीं होगा। और आपको हमेशा ये लगता है ना कि मेरी विंडो के पास इतना धूप है, मैं धूप में बैठ के कैसे पढ़ती हूँ। जी नहीं, धूप नहीं होती, अच्छी हवा भी चल रही होती है कभी-कभी, और वो बस रोशनी होती है, वो लाइट इतनी होती है कि कैमरे में ऐसा लगता है कि धूप है सामने। अभी आपको क्या करना है, जब भी पढ़ाई करो तो ऐसे रोशनी में करो। मैं हमेशा इस विंडो के पास बैठती हूँ मोस्ट ऑफ द टाइम, या फिर मैक्सिमम मैं बेड पे भी पढ़ती हूँ तो विंडो की साइड में बैठना प्रेफर करती हूँ, ताकि नेचुरल जो लाइट होती है ना वो भी हमारे माइंड पे ये इफ़ेक्ट डालती है कि हम कैसे कंसंट्रेशन के साथ पढ़ाई कर रहे हैं। मैंने खुद ऐसा पाया है कि नेचुरल लाइट के साथ जो पढ़ाई होती है ना वो आर्टिफिशियल लाइट के साथ नहीं इतना अच्छे से हो पाती है। अभी वापस अपने टॉपिक पे आ जाते हैं कि कैसे हमें टाइम मिलेगा पूरे दिन में अपने लिए। जिस काम में करने में आपको बाद में रिग्रेट हो तो वो काम आपको खुशी दे ही नहीं सकता। इसलिए मन में एक बात बैठाएँ कि फ़ोन में अननेसेसरी टाइम वेस्ट करके मुझे खुशी नहीं मिलती है, तो इसलिए मुझे ये काम करना नहीं जिसमें मुझे खुशी नहीं मिल रही, मुझे ऐसा काम करना ही नहीं जिससे बाद में रिग्रेट हो। इसीलिए आपको ये एक हैबिट, छोटी सी हैबिट, आप सोचेंगे एक पेज से क्या ही हो जाता है, बहुत कुछ होता है। तीन चार दिन अपना के देखिएगा, धीरे धीरे आपकी हैबिट बढ़ेगी। लेकिन पेज के नंबर बढ़ाने के बारे में पहले बिल्कुल भी मत सोचना, तीन चार दिन तक कुछ भी नहीं सोचना, सिर्फ यही सोचना है कि दिन भर में एक पेज पढ़ना है, सिर्फ ये सोचना है। तभी आपका माइंड खुद ब खुद इस तरीके से ट्रेन होता रहेगा कि एक पेज से दो, दो से चार, चार से छः, और जब भी आपको फ्री टाइम मिलेगा आपको रीडिंग की हैबिट हो चुकी होगी। ट्वेंटी वन डेज़ के बाद ये आप करके देखना, ये चैलेंज ट्वेंटी वन डेज़ के लिए। मैं आपको ये बताती हूँ कि आप इस चैलेंज के साथ कोई भी काम आसानी से कर सकते हैं जो काम आपको मुश्किल लगता है। शुरुआत छोटे से होती है, हम ना बहुत बड़ा पहाड़ देखते हैं सामने कि ये हमें टारगेट है इतने बड़े बड़े और वो हमें कंप्लीट करने हैं। नहीं, इस तरीके से माइंड वर्क नहीं करता। प्रेशर चाहिए लेकिन धीरे धीरे बढ़ाना है। इसलिए स्टार्टिंग करें एक पेज से, और आप फिर खुद ब खुद ट्वेंटी वन डेज़ के बाद मुझे कमेंट सेक्शन में लिखना कि ट्वेंटी वन डेज़ जब आपने ये चैलेंज लिया कि मेरे को फ़ोन नहीं देखना है, फ़ोन साइड में रख देना है, स्विच ऑफ कर देना है, और जो आपकी ये एक शिकायत है ना कि हमें तो टाइम नहीं मिलता पूरे दिन में, यार।
आपको मैं एक चीज़ बताती हूँ, अब आप ना किसी भी दिन, आज के ही दिन, चलो आज का दिन तो जब तक आपको ये वीडियो मिलेगा आपका हाफ डे निकल चुका होगा, कल सुबह जैसे ही उठें अपने फ़ोन को स्विच ऑफ कर दें, अपने घर वालों को पहले ही बता दें अगर कोई आपको ज़रूरी डेली फ़ोन करता है, आपका कोई फैमिली मेम्बर है, कहीं आपको, कहीं उनको आपकी टेंशन ना हो कि फ़ोन स्विच ऑफ क्यों है पूरे दिन से। आप फ़ोन स्विच ऑफ कर दें सुबह उठते ही और रात को सोने तक फ़ोन को ऑन नहीं करना है, ऑन करना ही नहीं है, किसी से बात करने के लिए भी नहीं करना, क्योंकि खुद के मन पे इतना कंट्रोल नहीं होता कि फ़ोन ऑन किया और सिर्फ किसी की कॉल अटेंड करी और फ़ोन रख दिया। आप एक दिन फ़ोन को बिल्कुल भी टच नहीं करेंगे, स्विच ऑफ करके साइड में रख देंगे। उस पूरे दिन में अगर आपको फिर भी अपने लिए टाइम नहीं मिलता तब सीरियसली में आपके पास टाइम नहीं है, फिर आपको ज़रूरत है दूसरे से हेल्प मांगने की। लेकिन अगर फ़ोन स्विच ऑफ करके पूरे दिन में आपको अपने लिए आधा एक घंटा मिल पा रहा है तो आपको किसी की हेल्प की नीड नहीं है। आप खुद ब खुद अपनी लाइफ सुधार सकते हो। जहाँ आधा घंटा मिला, एक मिला, वहाँ दो भी मिलेंगे। आप कोई काम जल्दी करने की कोशिश करेंगे ताकि आपको अपनी प्रोडक्टिविटी के लिए, अपनी मेंटल एबिलिटी के लिए, खुद को ग्रूम करने के लिए टाइम मिलेगा, तो आप खुद ब खुद उन दूसरे कामों को जो प्रायोरिटी लिस्ट में कहीं ना कहीं नीचे हैं उनको जल्दी से निपटाने की कोशिश करोगे और अपने लिए टाइम आप खुद ब खुद बढ़ाते रहोगे। लेकिन जब तक मन में ये ठान के रखोगे ना कि मेरे पास नहीं है टाइम, मुझे अपने लिए बिल्कुल टाइम नहीं मिलता, वो आपको तभी नहीं मिलता क्योंकि फ़ोन आपके हाथ में होता है जब आपको टाइम मिलता है। इस फ़ोन को स्विच ऑफ करके भी आपको टाइम नहीं मिल रहा, फिर सीरियसली में आप बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क कर रहे हो। आपको हार्ड वर्क के साथ साथ स्मार्ट वर्क की नीड है, आपको साथ में किसी की हेल्प की भी नीड है, क्योंकि फ़ोन बिल्कुल आप टच नहीं करते हो फिर भी आपको खुद के लिए बिल्कुल टाइम नहीं मिल पा रहा है, तो फिर सीरियसली आपको वरी करने की नीड है और किसी से हेल्प आपको ले लेनी है। चार बजे उठने के बाद सुबह से मेरे को बिल्कुल भी ये फील नहीं हुआ कि मैं थकी हुई हूँ या मेरे को नींद चाहिए, लेकिन अभी फाइव थर्टी पी एम के अराउंड इवनिंग में मेरे को लग रहा था कि हाँ ट्वेंटी मिनट का रेस्ट तो ले लेना चाहिए। ट्वेंटी मिनट के आसपास का ही रेस्ट हुआ था, इतने में हस्बैंड आ गए थे और फिर वही रूटीन स्टार्ट हो गया। कुछ क्वेश्चन जो बार बार आप लोग मुझसे पूछ रहे हैं कि लाइव आया करो, आज के दिन ही मैं लाइव आई थी आप सबके साथ में, लेकिन बीच में कभी नेटवर्क इशू हो जाता है और एक और इशू है यार, मेरे को ना पहले भी मुझे लग रही थी प्रॉब्लम, लेकिन उस टाइम पे मैं अपने नोट्स बना लेती थी या कुछ करती थी तो मुझे रीडिंग इतना नहीं करना पड़ता था। मैं ना बोल बोल के, कई बार ऐसा होता है ना कि हमें याद करना है, रिवाइज़ करना है और बहुत अच्छा मूड भी है, तो उस टाइम पे बोल बोल के मन करता है ना पढ़ाई करने का, तो लाइफ में थोड़ा सा ऐसा लगता है ना कि मतलब I am not comfortable, मतलब मैं कंफर्टेबल हूँ कैमरे के सामने, बट ऐसे बोल बोल के पढ़ने में मैं इतना कंफर्टेबल फील नहीं करती हूँ। तो इसलिए मेरे को लग रहा है कि यार मेरे को आप लोगों को भी झूठी उम्मीद में नहीं रखना चाहिए कि लाइव आएगी। मैंने ट्राई बहुत की कि मैं लाऊं, लेकिन अभी आजकल एक तो पढ़ाई बहुत ही कम होती है और उसमें से भी लाइव में जाके और फिर मैं जो अपनी मन मर्जी से पढ़ाई करना चाहती हूँ, कभी तो मैं गाने लगा लगा के भी पढ़ाई कर लेती हूँ, वैसे काम करती हूँ मैं गाने लगा के, लेकिन कई बार ऐसे ना मीठी सी धुन पीछे बज रही होती है गानों की और मैं अपना कोई टॉपिक ना ऐसे गुनगुना रही होती हूँ। तो बहुत सारे तरीके हैं जो मतलब अच्छा बनाते हैं, इंटरेस्टिंग बनाते हैं पढ़ाई को, तो मैं ऑनलाइन में ना वो नहीं कर पाती हूँ। पहले मुझे लगा था कि यार आप सब इतना प्यार दे रहे हैं तो मतलब क्या फ़र्क पड़ता है अगर आप लोग मेरे बहाने पढ़ाई कर पाएँ, लेकिन फिर नेटवर्क का भी इशू हो जाता है और फिर इस तरीके से पढ़ाई का भी इशू हो जाता है। तो live please pardon me for this this आप जो मेरे को रिक्वेस्ट करते हो तो मैं नहीं ये फुलफ़िल कर पाऊँगी। कभी बीच बीच में, कभी महीने में, दो महीने में मैं कोशिश करूँगी, लेकिन प्लीज़ इस चीज़ के लिए प्लीज़ आप मेरे से रिक्वेस्ट ना करें, क्योंकि आप लोगों की रिक्वेस्ट आती थी। कभी मैंने सोचा कि नहीं यार नहीं हो पाएगा, फिर मेरे को लगा कि यार बहुत सारे मैसेज आ रहे हैं, मुझे कर लेना चाहिए लाइव, लेकिन बाद में फिर बहुत इशू आ जाता है ना, कभी नेटवर्क चला जाता है तो आप लोगों की लाइव एंड हो जाती है, फिर आप लोग लास्ट में चैट करने के लिए, कुछ पूछने के लिए डटे रहते हो और फिर आप लोगों को वो लाइव मिलती भी नहीं है। फिर आप लोगों के कमेंट आते हैं कि लाइव एंड हो गई टाइम से पहले ही। पहले मैंने जब हो रहा था, जब मैं अपने नोट्स बना रही थी, मैं ट्राई करती थी कि ठीक है लाइव में बैठे बैठे मेरी भी हो रही है पढ़ाई, आपकी भी हो रही है, लेकिन अभी रिवीजन का भी काम साथ के साथ है और आजकल मेरी पढ़ाई भी कमी हो रही है, तो जितनी हो रही है उसको मैं इंटरेस्टिंग बनाने की कोशिश कर रही हूँ, वो लाइव में नहीं हो सकता, इसलिए प्लीज़ आप ना इस चीज़ का बुरा ना मानें। अच्छा, किसी ने मुझसे पूछा था कि आप अपने बेटे को डेली टिफ़िन में बनाना क्यों देते हो फ्रूट बॉक्स में, तो देखिए जब ग्रेप्स का टाइम था तो वो ग्रेप्स लेके जाता था और उसको ना जो हम फ्रूट कट करके देते हैं उसको अच्छे नहीं लगते। हाँ, एक मैंगो था जो वो कट किया हुआ भी खा लेता था और मैंगो लेके जाता था खुश होके, लेकिन जो अभी पेयर है या फिर अभी प्लम आ रहा है या फिर एप्पल है, ये चीज़ें ना कट करने के एक दो घंटे बाद बहुत अजीब सी हो जाती हैं जो उसको अच्छी नहीं लगती। उसको अच्छे लगता है कि फ्रूट बस कट किया और उसको दे दिया तो वो खा लेता है अच्छे से। और पता है एक और चीज़ मुझे भी ठीक लगती है कि घर पे बच्चे को अलग अलग फ्रूट दे दो और बाहर वही फ्रूट देना चाहिए जो ज़्यादा टाइम तक कट ना, वो जो कट करना ही ना पड़े, क्योंकि ज़्यादा टाइम तक कट करके रखते हैं ना तो फ्रूट की न्यूट्रिशन वैल्यू भी कम होती है, टेस्ट के साथ साथ न्यूट्रिशन वैल्यू पे भी बहुत फ़र्क पड़ता है। तो इसलिए अभी इन दिनों में मैं बनाना उसको डेली देती हूँ स्कूल के लिए, लेकिन घर में मैं उसको अलग अलग फ्रूट दे देती हूँ।
आज मैंने बहुत दिनों के बाद खुद के फेस पे एक मास्क लगाया, सिंपल सा मुल्तानी मिट्टी वाला मास्क है। ये मुल्तानी मिट्टी मेरी बहन ने मुझे बहुत पहले ख़रीद के दिया था
बस वही मैंने अप्लाई किया था। और अभी आज मेरा ना पढ़ने का मूड था, नाइट में भी मुझे नींद नहीं आ रही थी, तो मेरे को ये लगा कि जब भी पढ़ने का मूड होना, अगर सोना नहीं है तो नींद नहीं आ रही है तो क्या ही करना, फिर पढ़ाई कर लेते हैं दबा के। और फिर मैंने बहुत अच्छे से पढ़ाई की आज रात को भी। मेरे को ये था, मैंने कुछ सोचा ही नहीं कि मुझे कितने बजे सोना है। मेरे को ये लगा कि जब मुझे नींद आएगी तब मैं सो जाऊँगी, अगर नींद नहीं आ रही है तो मैं पढ़ाई करूँगी अच्छे से। इसलिए कभी लो फेज़ हो ना आपकी लाइफ में तो एक रिजिड टाइम टेबल भी ना बनाएँ। क्या पता जो आपने टाइम टेबल बनाया है उस टाइम पे आपको नहीं मन कर रहा हो पढ़ाई का, या फिर उस टाइम पे आप नहीं कंफर्टेबल फील कर रहे हो, क्योंकि लो फेज़ जो होते हैं आते हैं ना, वो बता के नहीं आते। कभी कोई हेल्थ इश्यू होता है या कुछ और दिक्कत हो जाती है तो उस टाइम पे ना अपनी बॉडी को थोड़ा सा रिलैक्स दें। लेकिन जब आपको लग रहा है कि नींद भी नहीं आ रही है, अभी क्या करें, तो फिर पढ़ाई आप कर सकते हैं उस टाइम पे, लेकिन वो तभी कर पाएंगे जब फ़ोन आपका दूर रहेगा। अगर फ़ोन पे कंट्रोल नहीं है तो फिर वही आपको टाइम भी नहीं मिलेगा और फिर पढ़ाई के लिए तो टाइम कहाँ से मिलेगा और अपने खुद के लिए भी नहीं मिलेगा।